Hey guys welcome to pepstummy तो आज हम बनाएंगे brownie sizzler या फिर आप इसे sizzler brownie भी बोल सकते हो। इसके लिए हमें चाहिए brownie, hot chocolate sauce और icecream. और icecream मैं मार्केट से अरेंज करूंगा। तो हम पहले बनाएंगे brownie, फिर बनाएंगे hot chocolate sauce और फिर हम प्लेटिंग करेंगे। तो चलिए फटाफट recipe की शुरुआत करते हैं। तो पहले हम बनाएंगे brownie. और हाँ, मैंने brownie का recipe पहले ही दे रखा है आपको, आप ऊपर आई बटन पर क्लिक करके अभी देख सकते हो।
यहाँ पे मैंने यूज़ किया है डार्क कंपाउंड चॉकलेट और इसे चॉप करके हम मेल्ट कर लेंगे। और मेल्ट करने के लिए मैंने यूज़ किया है डबल बॉयलर का। अब इसमें ऐड करेंगे बटर और बटर को भी मेल्ट कर लेना है। जब बटर मेल्ट हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे पीसा हुआ चीनी। अब मैं इसे दूसरे बर्तन में शिफ्ट करने जा रहा हूँ। अब इसमें ऐड करेंगे रिफाइंड फ्लावर यानी कि मैदा, कोको पाउडर, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा और साथ में दो चार ड्रॉप वेनिला एसेंस का भी, और चार चम्मच दही और दही के साथ दूध। इन सभी को मिक्स करके एक बैटर रेडी कर लेना है। और अब ट्रांसफ़र करेंगे हम बेकिंग टिन में और इसे बेक करेंगे 30 मिनटों के लिए 180 डिग्री सेल्सियस पे। अब आपका चॉकलेट brownie रेडी हो चुका है। तो देखा आपने कितना आसान है इसे बनाना। अब बढ़ते हैं आगे के प्रोसेस की ओर। चॉकलेट सॉस के लिए हमें चाहिए बटर, पीसा हुआ चीनी और यहाँ पे मैंने लाइट ब्राउन शुगर यूज़ किया है, दो चम्मच cocoa powder and 50 to 60 M L milk. और हाँ, अब हम फ्लेम को ऑन करेंगे। हमें फ्लेम को पहले ऑफ रखना है और करीब हम एक से दो मिनटों के लिए पकाएंगे। इतने देर में ये बहुत अच्छे तरह से पक जाएगा और गाढ़ा भी हो जाएगा। अब आप देख सकते हो अपना सॉस अब रेडी हो चुका है और आप देख सकते हो कितना गाढ़ा बना है। तो सिजलर के लिए आपको चाहिए होगा एक सिजलर प्लेट। अगर आपके पास नहीं है तो आप तवे का भी यूज कर सकते हो। वैसे इंडिया में तो बहुत सारे जुगाड़ लगते हैं, तो आप भी कोई जुगाड़ लगा ही लेना। अब अपन सिजलर प्लेट को गर्म करेंगे तो आप इसे गैस रेंज पर डालो करीब चार से पाँच मिनटों के लिए और इसे आप बहुत ही अच्छे तरह से गर्म कर लो। अब ये गर्म हो चुका है तो आप बहुत ही केयरफुली इसे गैस से उतार लेना। अब अपन प्लेट के ऊपर डालेंगे brownie और brownie के ऊपर डालेंगे icecream और icecream के ऊपर डालेंगे ढेर सारा चॉकलेट सॉस। और आप देख सकते हो सॉस डालने के बाद इसमें कितना सारा बबल्स आने लगा। यही तो मज़ा है सिजलर का। तो आप भी फटाफट इसका लुत्फ उठाओ, मैं तो जा रहा हूँ इसे खाने।
हे गाइस, तो आपको recipe कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और हाँ, सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ।